नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। चारों ओर एक ही खबर छाई हुई है, डर का माहौल भी है। खबर अखबारों पे देखें या फिर न्यूज चैनल्स पर कि एक शक्तिशाली तूफान आपके इर्द गिर्द मंडराने वाला है। शक्तिशाली साइक्लोन बिपरजॉय तेजी से भारत की तरफ बढ़ रहा है। आज शाम तक इसके गुजरात के तट से टकराने की आशंका जताई गई है, जिसको लेकर राज्य से लेकर केंद्र सरकार तक अलर्ट मोड में नजर आ रही है। इससे बचाव की लगभग सारी तैयारियां भी की जा चुकी हैं। वहीं पिछले कई दिनों से समुद्र भी अशांत नजर आ रहा है। तेज हवा और भारी बारिश खतरे का संदेश साफ तौर पर एक अंदेशा सा और बढ़ता जा रहा है। हालांकि इसको लेकर तमाम सवाल आपके मन में भी घर कर रहे होंगे, जैसे कि ये किन इलाकों को प्रभावित करेगा, कितने दिनों तक रहेगा, इसका नाम बिपरजॉय कैसे पड़ा और ये साइक्लोन कैसे बनते हैं। चलिए जानते हैं इन छह सवालों के जवाब जो शायद आपके मन में होंगे। पहला सवाल तो यही होगा कि बिपरजॉय नाम इसका कैसे पड़ा। आपको बता दें कि मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के मुताबिक 18वीं सदी तक चक्रवर्तों के नाम कैथोलिक संतों के नाम पर रख दिए जाते थे। धीरे धीरे समय बदला तो 19वीं सदी में इसके नाम महिलाओं पर रखे जाने लगे। फिर 1979 के बाद इन्हें पुरुषों का नाम भी मिलने लगा। वहीं बिपरजॉय की बात करें तो ये बांग्ला भाषा से लिया गया शब्द है। इसका शाब्दिक अर्थ है आपदा। इसका नाम बांग्लादेश ने दिया है। कितनी तबाही मचाएगा ये सवाल भी आप जरूर सोच रहे होंगे कि आखिरकार इतना शोर है तो ये कितनी तबाही मचा देगा। आपको बता दें, मौसम विभाग के मुताबिक इस चक्रवात की चपेट में गुजरात के कच्छ, देवभूमि, द्वारका, पोरबंदर, जामनगर, मोरबी, जूनागढ़ और राजकोट समेत कई जिले आने वाले हैं। इस दौरान भारी से भारी बारिश भी का अनुमान भी लगाया जा रहा है। 16 जून को चक्रवात राजस्थान के कुछ इलाकों को प्रभावित करेगा। बिपरजॉय के इलाकों में 15 जून तक लगभग 95 ट्रेनें कैंसिल कर दी गई हैं। जी हां, जानकारों के मुताबिक चक्रवात के दौरान हवा की रफ्तार लगभग 150 किलोमीटर घंटा तक पहुंचने की संभावना है। इसके रास्ते में आने वाले कच्चे घरों को भारी नुकसान झेलना पड़ेगा, पक्के मकानों पर भी इसका असर पड़ेगा। इतना ही नहीं, बिजली के पोल और यहां तक कि टावर्स भी उखड़ सकते हैं, सड़कें भी डैमेज होंगी, सिग्नल सिस्टम में भी परेशानी आएगी, फसलों को काफी नुकसान पहुंचेगा, फलदार पेड़ झड़ जाएंगे, छोटी नावें भी बह सकती हैं। और यहां तक कि आप अब ये सोच रहे होंगे इसकी तबाही कहां कहां तक जाएगी, तो आपको बता दें 6 जून 2023 को अरब सागर में चक्रवात बिपरजॉय उठा था। शुरुआती दिनों में ये पाकिस्तान के कराची की तरफ बढ़ा, लेकिन फिर उसने रास्ता बदला और गुजरात की तरफ बढ़ता चला गया। 12 जून को गुजरात के पोरबंदर से 320 किलोमीटर दूर होने की जानकारी सामने आई। इस पर मौसम विभाग ने आज 15 जून को बिपरजॉय गुजरात के तटीय इलाकों से टकराएगा। इस दौरान 150 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवा चलेगी। इसकी चपेट में गुजरात के कच्छ, पोरबंदर, जामनगर, मोरबी, जूनागढ़, देवभूमि और राजकोट समेत कई जिले चक्रवात की चपेट में आ जाएंगे। अब यह भी सवाल आप सोच रहे होंगे कि कितनी ताकत के साथ ये आने वाला है, तो इसके सवाल के जवाब आपको बता दें कि आईएमडी की डीजी, अ, साफ तौर पर इस पर बोलती हुई नजर आई कि आज शाम करीब 4 बजे से रात 8 बजे के बीच बिपरजॉय जो है, बिपरजॉय साइक्लोन तट से टकराएगा। इसका सबसे ज्यादा असर गुजरात के सौराष्ट्र और कच्छ के, अ, जाऊ, अ, बंदरगाह पर पड़ेगा। आपको बता दें कि जखाऊ बंदरगाह होगा। इसके अलावा पाकिस्तान के कुछ इलाकों में भी इसका, अ, साफ तौर पर असर देखने को मिलेगा। ये पाकिस्तान के कुछ इलाकों में भी टकराएगा। गुजरात के कच्छ, जामनगर, राजकोट, देवभूमि, पोरबंदर और मोरबी जिले में हवा बहुत तेजी से चलने वाली है। प्रभावित जिलों में सुबह 125 से 135 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से और शाम तक 150 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलेंगी। वहीं आज भारी बारिश का अनुमान भी जताया गया है। इसका असर अगले दिन भी दिखाई देगा। इस दौरान राजस्थान के इलाकों में भी मूसलाधार बारिश हो सकती है। अब इसका कितना नुकसान झेलना पड़ेगा, ये कितना भयंकर होने वाला है, ये क्या क्या करने वाला है, आपको बता दें मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इस तूफान की वजह से 1700 से अधिक गांव, 75 तटीय शहर, 41 बंदरगाह दाव पर लगे हैं। अब तक लगभग 35,000 से 40,000 लोगों को सुरक्षित स्थानों पर भेज दिया गया है। वहीं हजारों कछुआरों पर भी इसका असर पड़ेगा। बिपरजॉय के मद्देनजर जानकारों का कहना है कि गुजरात को उड़ीसा से सीखना चाहिए, जहां अमूमन हर साल साइक्लोन आता है। उड़ीसा दूसरे तटीय राज्यों की तुलना में बेहतर तरीके से तैयार रहता है। अब इस पर सवाल ये है कि जब ये इतना भयंकर है, इतने नुकसान इसके हैं, लोग इतने परेशान होने वाले हैं, इतनी बड़ी तबाही आने वाली है, इस पर सरकार की क्या तैयारियां हैं? तो आपको बता दें इस तूफान के मद्देनजर गुजरात में एनडीआरएफ की 10 और एनडीआरएफ की 12 टीमें तैनात की गई हैं। इसके साथ ही टीमों को स्टैंड बॉय पर रखा गया है। साथ ही, अ, मछुआरों के समुद्र में जाने की प्रतिबंध लगा दिया गया है। वहीं 21,000 से ज्यादा नावों को अब तक पार्क किया जा चुका है। सीएम भूपेंद्र पटेल ने एडवांस प्लानिंग और साफ तौर पर डिजास्टर मैनेजमेंट की जिम्मेदारी सीनियर मंत्रियों को भी सौंप दी है। इसको तत्काल ग्राउंड पर पहुंचाने के निर्देश दे दिए गए हैं। इससे पहले ही छह जिलों में साफ तौर पर शेल्टर होम बना दिए गए हैं। साथ ही समुद्र तट से 10 किलोमीटर के इलाके को खाली करवा दिया गया है। ऐसे में सबसे शांति बनाए रखने की उम्मीद भी की जा रही है और ऐसी इस तूफान से जुड़ी हर एक अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें इंडिया न्यूज। धन्यवाद।